क्या आपने कभी सोचा है कि एक व्यक्ति अपनी मेहनत और दृष्टि से एक पूरे देश की अर्थव्यवस्था को कैसे बदल सकता है? आज हम बात करेंगे रतन टाटा की, एक ऐसे उद्योगपति की जिनकी कहानी प्रेरणा, समर्पण और नवाचार से भरी है। आइए जानते हैं उनके जीवन के अनकहे पहलुओं और कैसे उन्होंने टाटा ग्रुप को वैश्विक पहचान दिलाई। 28 दिसंबर 1937 को बंबई, ब्रिटिश भारत, वर्तमान मुंबई में जन्मे रतन टाटा, नवल टाटा और सूनी कमिसारिएट के पुत्र थे। जब रतन टाटा 10 वर्ष के थे, तब वे अलग हो गए। इसके बाद उन्हें उनकी दादी नवाजबाई टाटा ने जे एन पेटिट पारसी अनाथालय से उन्हें गोद लिया। टाटा का पालन पोषण उनके सौतेले भाई नोएल टाटा, नवल टाटा और सिमोन टाटा के पुत्र के साथ किया। रतन टाटा ने कैंपियन स्कूल मुंबई, कैथेड्रल और John Connon school Mumbai, Bishop Cotton school Shimla और Riverdale country school New York शहर में शिक्षा प्राप्त की। वह कॉर्नेल विश्वविद्यालय और हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के पूर्व छात्र हैं। रतन टाटा टाटा सन्स के अध्यक्ष कब बने? जब जेआरडी टाटा ने उन्नीस सौ इक्यानवे में टाटा सन्स के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया, तो उन्होंने रतन टाटा को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। उन्हें कई कंपनियों के प्रमुखों से कड़े प्रतिरोध का सामना करना पड़ा, जिन्होंने अपनी अपनी कंपनियों में दशकों तक काम किया था। टाटा ने सेवानिवृत्ति की आयु निर्धारित करके उनकी जगह लेना शुरू कर दिया। उन्होंने प्रत्येक कंपनी के लिए समूह कार्यालय में रिपोर्ट करना अनिवार्य कर दिया। उनके नेतृत्व में टाटा सन्स की अतिव्यापी कंपनियों को एक समन्वित इकाई के रूप में सुव्यवस्थित किया गया। उनके 21 वर्षों के कार्यकाल के दौरान राजस्व 40 गुना से अधिक तथा लाभ 50 गुना से अधिक बढ़ा। उन्होंने टाटा टी को टेटली, टाटा मोटर्स को जगुआर लैंड रोवर तथा टाटा स्टील को कोरस का अधिग्रहण करने में मदद की, जिससे ये संगठन मुख्यतः भारत केंद्रित समूह से वैश्विक व्यवसाय में परिवर्तित हो गया। उन्होंने टाटा नैनो कार की भी संकल्पना तैयार की थी। कार की कीमत ऐसी रखी गई थी जो औसत भारतीय उपभोक्ता की पहुंच में थी। 75 वर्ष की आयु पूरी होने पर रतन टाटा ने 28 दिसंबर 2012 को टाटा सन्स के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। साइरस मिस्त्री को उनका उत्तराधिकारी नामित किया गया। हालांकि निदेशक मंडल और कानूनी प्रभाग ने 24 अक्टूबर 2016 को उन्हें हटाने के लिए मतदान किया और रतन टाटा को समूह का अंतरिम अध्यक्ष बनाया गया। रतन टाटा के उत्तराधिकारी का चयन करने के लिए रतन टाटा, टीवीएस समूह के प्रमुख वेणु श्रीनिवासन, बेन कैपिटल के अमित चंद्रा, पूर्व राजनयिक रोनेन सेन और लॉर्ड कुमार भट्टाचार्य की एक चयन समिति गठित की गई थी। समिति ने 12 जनवरी 2017 को नटराजन चंद्रशेखरन को टाटा सन्स का अध्यक्ष नामित किया। रतन टाटा ने अपनी निजी बचत स्नैपडील, टी बॉक्स और कैशक्रो डॉट कॉम में निवेश की। उन्होंने ओला कैब्स, शियोमी, नेस्टवे और डॉग स्पॉट में भी निवेश किया।
शिक्षा, चिकित्सा और ग्रामीण विकास के समर्थक होने के नाते रतन टाटा ने चुनौतीपूर्ण क्षेत्रों में बेहतर जल उपलब्ध कराने के लिए न्यू साउथ वेल्स विश्वविद्यालय के इंजीनियरिंग संकाय को सहयोग दिया। टाटा शिक्षा एवं विकास ट्रस्ट ने 28 मिलियन डॉलर का टाटा छात्रवृत्ति कोष प्रदान किया था, जिससे कॉर्नेल विश्वविद्यालय भारत के स्नातक छात्रों को वित्तीय सहायता प्रदान कर सके। वार्षिक छात्रवृत्ति से एक समय में लगभग 20 छात्रों को सहायता मिलती थी। टाटा समूह की कंपनियों और टाटा चैरिटीज ने 2010 में हार्वर्ड बिजनेस स्कूल एचबीएस को एक कार्यकारी केंद्र के निर्माण के लिए 50 मिलियन डॉलर का दान दिया था। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज टीसीएस ने संज्ञानात्मक प्रणालियों और स्वचालित वाहनों पर शोध हेतु कार्नेगी मेलन विश्वविद्यालय सीएमयू को 35 मिलियन डॉलर का दान दिया था। ये किसी कंपनी द्वारा दिया गया अब तक का सबसे बड़ा दान है और अड़तालीस हजार वर्ग फुट की इमारत को टीसीएस हॉल कहा जाता है। टाटा समूह ने 2014 में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे को 950 मिलियन डॉलर का ऋण दिया गया और Tata centre for technology and design TCTD का गठन किया गया। ये संस्थान के इतिहास में अब तक प्राप्त सबसे बड़ा दान था। टाटा ट्रस्ट्स ने भारतीय विज्ञान संस्थान न्यूरोसाइंस सेंटर को अल्जाइमर रोग के कारणों के अंतर्निहित तंत्र का अध्ययन करने तथा इसके शीघ्र निदान और उपचार के लिए तरीके विकसित करने हेतु 750 मिलियन रुपये का अनुदान भी प्रदान किया। टाटा समूह ने संसाधन विवश समुदायों की चुनौतियों का समाधान करने के लिए Massachusetts Institute of Technology MIT में MIT Tata Centre of Technology and Design की भी स्थापना की, जिसका प्रारंभिक फोकस भारत पर था। रतन टाटा ने 2011 में कहा था, मैं चार बार शादी करने के करीब पहुंचा, लेकिन हर बार डर के कारण या किसी न किसी कारण से मैं पीछे हट गया। लॉस एंजल्स में काम करते समय उन्हें एक लड़की से प्यार हो गया और उन्हें भारत लौटना पड़ा, क्योंकि उनके परिवार का एक सदस्य बीमार था। लड़की के माता-पिता ने उसे भारत जाने की अनुमति नहीं दी। टाटा अपनी प्रतिबद्धता पर अडिग रहे और जीवन भर अविवाहित रहे। रतन टाटा बीते कुछ दिनों से उम्र संबंधी बीमारियों की वजह से मुंबई के मशहूर ब्रीच कैंड अस्पताल में भर्ती थी। विशेषज्ञों की डॉक्टरों की टीम उनका इलाज कर रही थी। हालांकि 9 अक्टूबर 2024 की रात उन्होंने आखिरी सांस ली। उनके निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई दिग्गज नेताओं व उद्योगपतियों ने शोक जताया है। रतन टाटा जी को कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जो उनकी अपार योगदान और मानवता के प्रति उनकी प्रतिबद्धता को दर्शाते हैं। तारांकन पद्म भूषण तारांकन ये भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जो उन्हें उनके औद्योगिक योगदान के लिए दिया गया। तारांकन पद्म विभूषण तारांकन ये दूसरा सर्वोच्च सम्मान है, जो उनके विशिष्ट सेवाओं और नेतृत्व के लिए प्रदान किया गया।
तारांकन ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड तारांकन, उन्हें ये पुरस्कार उनके वैश्विक नेतृत्व और व्यापार में नवाचार के लिए मिला। तारांकन टाइम्स सौ तारांकन तारांकन, उन्हें टाइम मैगजीन द्वारा दुनिया के सौ सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों में स्थान मिला। तारांकन fellowship of the Royal Society तारांकन, विज्ञान और प्रौद्योगिकी में उनके योगदान के लिए उन्हें ये सम्मान मिला। आपको वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।